तो आज एक शांदा टॉपिक आप लोगों की तरह ही बहुत खुबसूरत टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं टॉपिक का नाम है नेशनल इंकम हिंदी में इसको हम कहेंगे रास्टे आए तो जैसा कि सबसे पहले नेशनल इंकम के अगर हम बात कर रहें तो थोड़ी से इस सबसे पहले दादा भाई नरोजी ने 1886 में 1876 में सबसे पहले जो है हमारा नेशनल इंकम कैलकुलेट हुआ था 1876 में जी बिलकुल आप ठीक सुन रहे हैं कि देश आजाद होने से काफी पहले ही नेशनल इंकम दादा भाई नरोजी ने जो है सबसे पहले कैलकुलेट किया था जो कि उस समय एक agriculture sector ही हुआ करता देश में मोस्टली और कुछ आपका अधर सेक्टर था तो यहां पर दादाफ़ाई नरोजी ने ने नेशनल इंकम को कैलकुलेट करने में एक एहम भूमी का निभाई थी और इन्होंने नेशनल इंकम देश का कैलकुलेट किया था अठाथा तो चेतर में अब जैसे कि आप इस्ट्री जान रहे हैं तो कुछ सवाल आपके माइंड में आ रहा है कि हमें नेशनल इंकम क्या है और इसको कैलकुलेट करने की नीड क्या है क्यों इसको हमें क्या पड़ता है तो सबसे पहले आप नेशनल इंकम का एक साधरन सी भा होगी कि नेशनल इंकम क्या है तो वह समझ लेते हैं मान लिजिए नेशनल इंकम के बारे में कि आप यहां पर मान लें के कुल मिलाकर करके एक्जाम्पल के लिए हमारे देश में हमारे जो रेजिडेंस हैं जो हमारे रेजिडेंस हैं माले तीन लोग हैं एक की आंदनी 10 रुपए है और एक की आंदनी पंदरा रुपए है और एक की आंदनी जो है पांच रुपए है तो इन तीनों की आंदनी कुल कितना है इन तीनो हम हमारे हमारे जो है नेशन में जितने भी हमारे रेजिडेंट्स हैं उन सबकी इंकम का अगर आप सम कर दोगे जो उन्होंने एक फिसकल इएं में पि rif मिया किया है फिसकल इएडंशियलियर का एक साल में उस income का अगर आप सम कर दोगे तो ये हमारा national income बनता है ये बात सुझ में आए आपको national income क्या है लेकिन अभी ठहर ये ये अभी मैंने एक residence word को यूज करा है ये इतना आसान और इतना छोटा word नहीं है इस chapter में ही आगे चल करके हम residential status को बड़े detail में समझेंगे clear हैं तो आए बात करते हैं हम यहाँ पर कि आपको national income का मतलब तो संज में आ गया कि देश में जो भी लोग हमारे या देश के बाहर जो भी लोग हैं जो हमारे residents हैं जो उनकी आंदनी होती है उन पैसे को जोड़ करके एक साल में कितनी कमाई हुई है उसको हम national income कहते हैं लेकिन अभी भी इस आपके मन में एक सवाल बना हुआ है कि सर इसको calculate करने की नीड क्यों है क्यों इसको हमें calculate करना पड़ता है तो इसको एक छोटे से उधारन से समझने की हम कोशिश करेंगे देखिए मान लीजिए आपको कहीं पर जाना है तो उसके लिए कुछ सोते हैं और नीद में अपक скass crew लेके चले जाते हैं और सुबा के आख खुलती और आपि कमरे में बंदे rip और आपको बतायाजाता है कि आप को एक जिए लेकर के आया आपको यहाँ पर जाना है जिकी यह नहीं बताइग आ जाना हwachंए तो कैसे क्लान कर पाऊगे आप को ब कि अपतां कि कि क्या हूब कुछ सब्सक्राइब करेंद चुछुम को चकलेने की लिए करने कि हमें की नियुक्त करना होता है समोज को समझने करना पड़ेगा आप वहाँ पर होस्पीटल में जा करकर कि कितने लोग बीमार है उसको गिनने से आपको economic status का पता नहीं लगेगा आप economic growth को लेकर करके strategy and policy नहीं बना सकते हैं तो first हमें हमारी situation क्या है इसको जानने के लिए ही हम national income को calculate करते हैं मुझे मालूम है अब आपके दिमाग में बड़ा सवाल आया होगा यार कितने हैं हमारे भारत की बात करें तो उन सब के पास जा जाकर के कौन पूछी का भी कितना कमाया कितना कमाया उसके बाद कोई तो सच बताता है नहीं है आज के डेट में हम कुछ चार दोस्त के साथ में है वो चारों ने मिधुना पताया तक कितना कमाता है तो बहुत आरे सबास में और में चप्टर के अंदर आका इंट्रस्ट आए मांक्स अपने आप आ जाएंगे पेपर में बहुत अच्छा परफॉर्म भी आप कर दोगे वो सब चीजे आपके पास में हैं कंटेंट भी उससे साथ आपका रेडी है लेकिन कहीं ने कहीं यह सिलिबस आपके मांक्स के लिए नहीं है यह सिलिबस आपके नॉलेज के लिए है आप नॉलेज प्रस्पेक्टिव से पढ़ें क्लिए जी तो यह बात आपको सबसे पहले आई कि नेशनल इंकम दादा भाई नरुजी भी आपके पास में नेशनल इंकम क्या है और इसको हम क्यों क्यों क्यलकूलेट करते हैं अब बहुत सारे सवाल आपके दिमाग में हैं एक बात तो सवंज में आ गया कि इतना आसान तो national income को calculate करना नहीं होगा क्योंकि जब आप इतनी बड़ी आवादी की बात करूं मैं खासकर इस देश के जो अंदर लोग 130 क्रोड प्लस आवादी है और इस देंसल स्टेटस की में में बात करूं तो इनकी आंदनी का पता लगाना उनका calculation करना वह भी एक मैथड़नी अलग-अलग मैथड़ से देश की आई का बरे में पता लगाना यह इतना आसान नहीं रहने वाला है लेकिन मैं आपको इसको बहुत आसान कर दूँगा आने वाले topics में लेकिन वह आसान ह होगा कैसे बहुत बेसिक कर दूँगा आप पांच मिनट या चार मिनट के अंदर ही आप देश की आप रास्टाय निकाल देंगे वह उतना आसान होगा कैसे वह उतना आसान आपके लिए जब होगा जब आपकी थियोरी बहुत आसान हो जाएगी आपके लिए जब आपके यहां पर मैंने पिक्चर लगाया है पहले इस पिक्चर से समझने की कोशिश करते हैं कि कंजंशन गुड्स क्या है जयसे कि यह आदमी जो है घन्य का जूस पी रहा है तो यह आप जो घन्य का जूस देख रहे हैं इसी को हम बोलते चौन्यम्शन फर लेकिन इसका पैल्च निसके हवारा है इसका फलक्शन इस मशीन के जो हो रहा है इस मशीन को हम कहते हैं Capital Goods यह व्यक्ति इस दुकान पर आकर किस मशीन को नहीं खाएगा ठीकर मशीन के हैल्प से एक जो चीजे पडियूस की गई है जो जूस बनाया गया है इस जूसों करेगा यह इस तो इसको डिरेक्ट सटिस्फाइड कर रहा है पर बस फर्क क्या फिर दोनों में जो कंजूमर गुड़्स होते हैं वो कंजूमर को डिरेक्ट्ली सटिस्फाइड करते हैं और जो capital goods होता है वो consumer को indirectly satisfied करता है अभी आप consumer and capital goods के और detail में मैं भी आपको बताने वाला हूँ फिलाल अभी आप ये समझेज़ेगा basic direct satisfaction क्या है और indirect satisfaction क्या है ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई अब बात करते हैं यहाँ पर हम देखिएगा फिलाल क्या goods and capital goods इसका क्या मतलब है इसका मतलब यह है कि आप चाहे consumption goods की बात कर लीजिए चाहे आप capital goods की बात कर लीजिए दोनों ही क्या होते है final goods होते हैं अब सवाल आपके मन में यह आया कि सरीय final goods क्या होता है अभी हमारा अगला जो topic होगा वो हम पढ़ेंगे intermediate goods and final goods के बारे में फिर भी मैं अभी आपको final goods क्या रहें थोड़ा सा बतायता हूं final goods dear वो होता है जो कि आगे दुबारा रिसेल नहीं होगा अभी अभी बहुत साधान भासा में आपको बता रहा हूं जो दुबारा आगे रिसेल नहीं होगा एक्जामपल के लिए आप किसी मेडिकल की शॉप पर जब मेडिशन देखते हैं ना तो जित्रे मेडिशन पड़ी हुए वो final goods नहीं है क्योंकि वो उसको दुबारा से वो रिसेल कर देंगे उसको आप अपने घर में लेकर करके आएना उसमेडिशन को आपको सर्दद हो रहा था तो वह आपके लिए final goods हो गया है जिसको आगे रिसेल नहीं क्या जाता इसको आप consumption कर लिए जाएगा तो यह मशीन भी आगे उठा करके यह नहीं बेचेगा क्लियर है और नहीं यह जूस जो है आगे बेच रहा है तो इसने जूस को भी यहाँ पर यूस में होकर के खतम हो जाएगा यह मशीन भी यहाँ पर यूस होकर के खतम हो जाएगा इसलिए दोनों को क्या बोलेंगे हम इस सिच्विशन में इस सिच्विशन में दोनों को बोल जाता है तो फिलाल अभी आप पड़ाएंट्र होता है पड़ा समजekkür पड़ाम समया वहां चांव को भुट्र चेंड होता है यह चन्द यह इंट्र करेंग तो यह दोनों सिचमिशन ऐसी यह कन्जुमिर्ग रुण द्याद safeguard यह यहीं पर यूज होकर कि ख़तम हो जाएगा यह तो अभी हिए हो जाएगा यह एक दिन हो जाएगा इसलिए हम दोनों को क्या बोलेंगे final goods finally यहीं पर इसका सिमाल हो जाना है तो basically classified of final goods दो parts में divided कर रहे हमने एक हमने consumption goods और एक हमने capital goods बात करते हैं consumption goods जो कि consumer को directly देख रहे हुआ फनी क्या होता है जैसे आप आप इमेज देख रहे हो एक ऐसी goods जिसको आप जो है long term तक लंबे समय तक durable जिसको आप एक बार यूज़ करने के बाद उसकी existence खतम नहीं होगी वो आगे भी further use में आपके आता रहे जिसे bad है वो आज भी यूज़ा है कल भी परसो भी आपका लंबे समय तक यूज़ में आएगा एक आपका refrigerator है लंबे समय तक आपके यूज़ में आएगा तो एक ऐसे goods जिसको एक बार यूज़ में लाने के बाद वो फिर भी further use में आपका आता रहेगा लंबे समय तक आपका यूज़ में आता रहेगा तो उसको हम क्या बोलेंगे उसको हम बोलेंगे durable goods अभी जो पढ़ा रहा हूं अभी उसको समझते हैं अच्छे से समझ माया आपको durable goods क्या होता है तो it's referred to those goods which can be used again and again over a considerable period of time for example television refrigerator etc. clear है जी यह बात समझ माया आपको तो यह हमारे पास में क्या है इसको हम कहते है consumer goods का durable goods कहेंगे consumer goods में एक goods और आता है जिसको हम कहते हैं semi durable goods semi durable goods में हाँ जी देखे जड़ा तो semi durable goods क्या होता है semi durable goods वो goods होता है जो की durable भी नहीं है और non durable भी नहीं है बदलब की ठीक ठाक चलेगा एक साल के आज सपास उसका आप इस्तेमाल कर पाएंगे जैसे कि आप देख पा रहे ना कि आपके पास में जो कपड़े हैं यह ऐसा निए दस साल तक आप अपने इस्तेमाल में ले आओगे ऐसा निया खैर हर किसी के जीवन में कपड़ा ऐसा होता हो जो पांच आठ साल वो ले आ आता अपने यूज में जो शायद आज आप सोने के काम में ला रहे होंगे वह एक एक सप्निल केस है मैं जानता हूं आपके पास में जरूर होगा अजा और आप जो घर पर रजाय में बैट खेए क्लास देखे रही हूं तो यह वह ही कपड़ा जिसके मैं बात कर रहा हूं तो यहां पर आप बात करते हैं यहां पर हम किसकी सेमी डिरेबल गुट्स की, तो सेमी डिरेबल गुट्स के अंदर क्लोथ हो गया, जिसका लाइफ लगबल लबग एक साल के आसपास रहता है, अब बात करते हैं यहाँ पर नॉन डिरेबल गुट्स, नॉन डिरेबल गुट्स क्या होता है, वन टाइम यूज होने के बाद ही उसके जो एक्सेंसी है वो खतम हो जाती है, उसका असित्वय समाप्त हो जाता है, एक बार ही यूज में आता है, जैसे आप कुछ इमिज से समझ लेज़ेगा, इसको पढ़िएगा बात में, जैसे कि आपने एक खाया, खतम, क्लियर है न, तो यहां पर यह सारी चीज़े क्या है, यह नॉन डूरेबल है, एक बार ही आपके यूज में आएगी है, और इसकी एक्जिस्टेंसी, जो है, वो खतम हो जाएगी, जिसको हम क्या बोलते हैं, नॉन डूरेबल गूर्स, गूर्स विचार यूज अप इन सिंगल एक्ट आपके खतम हो जाती है, मेरे बात समझे या नहीं समझे, तो यह सारे के सारे एक्जांबल किसके थे आपके, यह सारे सारे कंजम्शन गूर्स के थे, कंजूमर गूर्स किसे कहते हैं, क्लियर जी, कंजूमर गूर्स में सिर्फ वही चीज़े नहीं होता है, कि कंजूमर सिर्फ गूर्स का ही कंजम्शन करता है, कंजूमर एक सर्विसिस का भी कंजम्शन हो गया लेकिन अगर आप एक ऐसी चीज को इस्तेमाल कर रहा है लेकिन आप इसको देख भी नहीं सकते हैं यहां पर बात करते हैं सर्विस भी आपके आपके पास में आता है तो अब आपके पास सर्विस एफट नोन मेट्रियल गूर्स ये एक मेट्रियल गूर्स नहीं है विच डिरेक्टली सडिस्फाइड दा हीुमन वांस दे आरदा इंटेंजिवल एक्टिविटी जो की देखा जिसको देखा नहीं जा सकता है अब आगे ह हमारा क्याता है आगे हमारा आता है चैपिटल गुड्स किसे कहते हैं उसको मैंने तोड़ा साट सॉट में बता आता हूँ ऊप समय प्लॉंगस क्या शियों को अभी भी किसी के घर में नहीं होता है, आप अपने घर के कौने को आप तलास लीजिए, आपके घर में capital goods नहीं होगा, आप मुझसे चैलेंज करते हैं, सर मैं आपको दिखा दिखा दिखाओ, कहां से दिखाओगे, आप पता लगे, आप जूस निकालने वाले एक मशीन दिख आपके परिवाद जो है, उसका जूस पिना के पीते हैं, तो वो एक फर्म में नहीं है, capital goods कहां पर होता है, एक फर्म में ही होता है, जिसका काम क्या है, जो चीजों के प्लक्शन में, long run तक help करे, उस goods को हम बोलते है, capital goods, clear है, आप लेकिन उसका purpose क्या होना चाहिए, बिजन motive क्या होना चाहिए, profit earn करने के motive से आपने उसको लेकर की आए है, अब वही juice की machine, एक juice की दुकान पर है, वही juice की machine आपके घर पर है, तो आपके घर पर अगर वो पड़ा हुआ है, तो आपको वो as a consumer goods ही होगा, लेकिन एक दुकान पर वो लंबे समय तक उसका फ्लक्शन करन करने में, वो अपने profit को maximize करने में यूज मिलाएगा, तो उसके लिए capital goods है, मेरी बात समझे, एक medical shop जो चलाता है उसके घर में, रेफिजरेटर होता है, या नहीं होता है, रेफिजरेटर होता है, वो उसके लिए consumer goods है, लेकिन जो उसकी medicine की दुकान है, वहां पर रेफिजर क्या होगा, उसके लिए capital goods होगा, क्योंकि उसके प्लक्षन में, long run तक उसको help करेगा, clear है, मेरी बात समझे या नहीं समझे, तो हर firm के अंदर आपको capital goods देखने को मिलेगा, जैसे यह देखिए, मैंने के example समझाने की कोशिश की है, कि यह क्या आपका, यह आपका capital goods है, तो यह आपके इस चीजों के प्लक्षन में, long run तक, लंबे समय तक यह इस्तेमाल में आएगा, और क्या फर्क है, अगर आपके घर में refrigerator है, तो आप depreciation का provision नहीं बनाएंगे, रेकिन अगर यह refrigerator किसी कंपनी में, एक medical shop पर है, तो वो उसके depreciation का provision बनाएगा, तो capital goods पर क्या होता तो 20,000 रुपे का था, ठीक है जी, और आज मेरे जो फोन अगर मैं बेसता हूँ, तो शायद मुझे मेरे फोन के 5000 रुपे मिलेंगे, शायद मैंने इसका इस्तेमाल करा है, तो मेरे कितना loss हो गया फोन, कितना इसका price डाउन हो गया है, 15,000, जो loss हुआ है, इसी को मैं हम क्या बोल चुके हैं, यह क्या कहता है आपके थेयोरी में, उसको जारा समझने की कोशिश करते हैं, ready to use, of course the final goods, ऐसा नहीं कहेंगे आप, अब जो कि medical shop पे जो medicine है, वो ready to use है, बड़ वो final goods नहीं है, final goods और intermediate का मैं लोगा example मेरे अलग topic है वो, अच्छे से example लोगा मैं, हर एक example लोगा, ददद सुधारद लोगा कम से कम में, final के भी और उसकी intermediate के भी, अब मैंने वो ट्रॉपिक को लिया ही नहीं है, उसमें बात करेंगे नहीं करेंगे भी, सबी capital goods को चलाते हैं, हाँ, capital goods को आप क्या बोलोगे, final goods बोलोगे, clear है जी, क्योंकि उसको वो, अब ये machine लेकर के आया है, ये जो अब लक्षिन कर रहा है, ये machine को थोड़ी बेचेगा, अब किसी भी medical के shop पे चले जाईएगा, वो वहाँ आपको दवाई देगा, फ्रीज उठा के थोड़ी देगा आपको लोगे, फ्रीज तो वो अपने यूज के लिए लाए न, अपने फर्म के यूज के लिए लाया है वो, clear है, जो मेंडिशेन है वो उसको बेचेगा, तो मेंडिशेन उसके लिए intermediate हो गया, बट आपका जो तो यह capital goods होता है, क्या करा है, capital goods are those final goods which help in production of other goods and services, for example, plant and machinery and equipments etc, यह सारे के सारे क्या है हमारे, यह हमारे capital goods है, some points about capital goods, they are used in future for production, purpose and have the expected lifetime, इस पे एक expected lifetime होता न, कोई बीची जगर आप मशीन अपने फेक्टरी में लेकर कर आते हैं, तो 10 साल का provision बनाते हैं, 20 साल का provision बनाते हैं यह नहीं बनाते हैं, ऐसा तो नहीं है, न कि आप एक क्रोड रुपे की मशीन लेकर के आए, और आपने उसको यूज कर रहे हो, कर रहे हो, जिस साल वो reject हुआ, आपने उस साल एक लाक रुपे का अपना एक क्रोड का loss दिखा द करते हैं, तो यह है कि इसका अपना एक जो एक्सपेक्टिट लाइट टाइम होता है, दे डू नॉट लूज देर आइडेंटिटी इंदा फ्लक्शन प्रोसेस, भाई अगर गन्ने के जूज की मशीन से अगर आप जूस निकाल रहे हो, तो वो गन्ना ही पीस करके जूस में करेगा, वो खुद पिखल पुखल करके नहीं जाएगा अपरी ग्लास में, समझे न, तो इसको यूज करने से, वो अपने आइडेंटिटी को लूज नहीं करता है, रेफिजरेटर में दवाई रख दिया किसी मेडिकल शॉप माले ने, वो दवाई निकाल करके दे देगा, इसको हम क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे ज्या इसको हम, इसको हम बोलेंगे capital goods clear जी अब देखिएगा हमारा अगला सब्सक्राइब पड़ते कंजम्शन गूर्स पर जो भी तक हमने पड़ा है न थे जो कंजम्शन गूर्स होता है न चाहिए वो गूर्स हो यह फिर वह सर्विशी साथ इसकूर्डाइब करता है इसे अनुप नहीं होता है इसे गूंचन होता है और रहर गूंच्चक करता है अधिशन को बढ़ाता है ठीक्टेड लाइफ सब्सक्राइब अपने लाइफ होगी तो आप डिफ्रिशेट कर पाए पहले आप कंजूमर गूर्स और फाइनल गूर्स अब हमारा क्वेशन आया है कि इस तरीके से कुछ एक्जामपल्स भी लिए आपके लिए आपके लिए आपके पास में कि इन्ट्रिमीडर में रखोगे और किसको और फाइनल गूर्स में रखोंगे हैं तो कि मैं आपका टेस्स लेकर करके पूछाँ हमाभी यह आज इतना ही रखते हैं नेस्स क्लास में हम अपना जो है continue करेंगे इसलिए क्योंकि हिंदी मीडियम का अलग बैच इसलिए बनाया है क्योंकि उसमें हिंदी में आपको कंटेंट अपडेट हो जाए ठीक है कि मैं इसको अगली क्लास में लिखके आँगा आपको फाइनल गूर्स अंतिम बस्तूं इंट्री मीडियर गूर्स क्या होता आपका मद्ध्यवर्थी बस्तूं क्लियर जी और हिंदी में जो है आपका उपभोकता वस्तूं और इसको हम बोलेंगे पूंजिगत वस्तूं ठीक है जी हमारा क्या होता है जो है पूंजिगत वस्तू होगा ठीक है जी और यह हमारा उपभोगता वस्तू क्लियर जी को हिंदी में कर देंगी है चलिए मिलते फिर अगली कक्षा में um कि हां जी देखीगा रहें कि सर आप एफ टेलि ग्राम पर या फिर आप इस टोर पर दें तो यह पेद कोड्स का आपका चल रहा है तो पेड पास का सारा आपका पेड में ही जाएगा यह फ्री नहीं है ठीक है जी वीडियो भी आपके अपके अधिक जाएगी पेड इस्टोएंट को दिखेगा अधिक टेली ग्राम पर में चैनल शेर करूँगा आप से आध एक क्या मैंुक्त का जो चैनल था मारा मैंने मैक्रो का एक चैनल म कि अ वाले में चैट हो रहे थे और वो ग्रूप था तो ग्रूप को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं चैट को इसलिए मैं वहां से सिफ्ट कर रहा हूं जैसे आप वाज सिफ्ट हो जाएंगे मैं उस ग्रूप को खतम कर दूँगा माइक्रो एकनॉमिस के ग्रूप को